Hello friends, कैसे हो? मैं हूं आपका मेंटर sanjiv manjotra और आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो कहीं ना कहीं पिछले जो हमारा टॉपिक था न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस, उससे आगे कंटिन्यूएशन कह सकते हैं। आज जो हम टॉपिक लेके आए हैं उसका नाम क्या है, WHY PRODUCT FAILS। उस दिन हमने क्या किया था, न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस, कि नया प्रोडक्ट बनता है और नया प्रोडक्ट जब बनता है उसके पीछे कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं, कौन-कौन से स्टेप्स में से गुजर के वो प्रोडक्ट MARKET में आता है। तो क्या हमने कहा, वहाँ पे कहा था कि क्या जितने भी हम प्रोडक्ट MARKET में लॉन्च करते हैं क्या वो सारे के सारे प्रोडक्ट सक्सेसफुल होते हैं, या हम क्या कह सकते हैं कि कुछ प्रोडक्ट उसमें से फेल भी होते हैं, सक्सेसफुल भी होते हैं। क्या कारण होता है, उनके पीछे रीज़न क्या है, सक्सेसफुल क्यों होते हैं और वो फेल क्यों होते हैं। सक्सेसफुल का मैंने बताया था कि जितने मैंने स्टेप्स पढ़े थे कि ये अगर ये वाले स्टेप्स हम फॉलो करेंगे तो चांसेस होते हैं कि हम हमारा प्रोडक्ट MARKET में सक्सेसफुल हो सके। पर हर प्रोडक्ट MARKET में सक्सेसफुल भी नहीं होता। बड़े-बड़े ब्रांड्स, बड़े-बड़े ब्रांड्स, ये नहीं कि एक बहुत बड़ा ब्रांड है और वो कोई भी प्रोडक्ट MARKET में लॉन्च करेगा तो वो प्रोडक्ट हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होगा, ज़रूरी भी नहीं है। कुछ ऐसे, ऐसे ब्रांड्स हैं जो अननोन से ब्रांड्स होते हैं, वो जैसे MARKET में आते हैं तो वो पूरी की पूरी तरह MARKET को कैप्चर कर लेते हैं, अननोन ब्रांड्स भी। अब प्रोडक्ट के फेलियर के रीजंस क्या हैं, तो आज वही चीज़ हम लेके आए, वही टॉपिक लेके आए, why, WHY PRODUCT FAILS, क्यों प्रोडक्ट MARKET में, MARKET में फेल होता है। ठीक है, तो अगर हमारे दिमाग में तो यही चलता है कि भाई जो भी मार्केटर होता है ये सोच के नहीं करता कि उसका प्रोडक्ट फेल होगा। हर कोई यही सोच के पूरी MARKET रिसर्च करता है, MARKETING रिसर्च करते हैं कि हमारा प्रोडक्ट जो होगा वो सक्सेसफुल होगा। पर कहीं ना कहीं वो, वो उन स्टेप्स में से जैसे हमने पिछले पढ़े थे, अगर वो टॉपिक आपने नहीं देखा तो ये टॉपिक इतनी आपको अच्छे से समझ नहीं आएगा। उसका मैं आई बटन पे लिंक दूंगा, आप वो टॉपिक पहले देखिए फिर आप इस टॉपिक पे आ जाइए। तो हर कोई, मैंने कहा कि हर कोई मार्केटियर या हर कोई ब्रांड ये नहीं चाहता कि उसका प्रोडक्ट MARKET में फेल हो। हर कोई यही सोच के चलता कि जब भी वो जो भी प्रोडक्ट वो लॉन्च करेगा MARKET में वो सक्सेसफुल होगा या सक्सेसफुल की आस रख के चलता है। तो ज़रूरी नहीं होता, फिर, फिर भी, फिर भी हमारे जो प्रोडक्ट होते हैं इतना कुछ करने के बाद, इतनी इन्वेस्टमेंट करने के बाद भी प्रोडक्ट हमारे क्या हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। तो प्रोडक्ट्स फेल होने के रीजंस क्या हैं, ठीक है, तो वो रीजंस की ही बात करेंगे हम आज। वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं कौन कौन से रीजंस होते हैं। तो पहला हमारे पास क्या है, इनएडिक्वेट, मार्केट एनालिसिस, ठीक है जी। मार्केट को एनालाइज नहीं किया। मार्केट में कौन रहता है? मार्केट में कस्टमर्स रहते हैं। कस्टमर्स की, कस्टमर्स को किस तरीके से स्टडी किया जाता है, उसका consumer behavior देखा जाता है, कस्टमर्स की नीड्स को एनालाइज करते हैं, कस्टमर्स की डिमांड्स, वांट्स जो भी होती हैं उनको एनालाइज करते हैं। अगर हम we are unable to find the needs of customers, demands of the customers, तो हम उनको अच्छे तरीके से कैटर नहीं कर सकते, उनकी नीड्स को फुलफिल नहीं कर सकते। हमें उनको नीड्स को जांचना पड़ेगा, परखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। उनको समझेंगे, मार्केट को हमने समझ लिया। तो प्रोडक्ट क्यों फेल होते हैं? जब इनएडिक्वेट मार्केट एनालिसिस होता है, मतलब हम अपने कस्टमर्स की नीड्स और वांट्स को एनालाइज नहीं कर पाए, मार्केट की रिसर्च नहीं कर पाए, कंज्यूमर के बिहेवियर को स्टडी नहीं कर पाए, तो हमारे प्रोडक्ट के फेलियर के चांसेस उतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये नहीं होता कि आज हमारा मन किया तो ये, ये प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया हमने, ये लॉन्च कर दिया, बगैर किसी मार्केट को रिसर्च किए, एनालाइज किए। ठीक है, जैसे मैंने उस दिन पहले भी बताया था कि आजकल जो ट्रेंड चल रहा है गाड़ियों का, अगर कारों की बात करें तो उसमें ये बड़ा ट्रेंड सेट कर दिया है जितने भी नए ब्रांड्स हैं, जैसे साउथ कोरियन ब्रांड्स हमारे किया ने आई है, किया ने क्या किया, सनरूफ दे दिए, तो सनरूफ दे दिए तो और सारे ब्रांड्स कॉम्पिटिशन में आ गए। वो भी क्या कर रहे हैं आजकल लोग, वो क्या सोच रहे हैं कि आजकल जो लोग कह रहे हैं कि चाहे जो भी हो, जैसी भी गाड़ी हो, उसमें सनरूफ होनी चाहिए। मारुति, मारुति भी हालांकि स्पेकुलेशन यही चल रही है कि आगे ब्रेजा में शायद, शायद ब्रेजा में स्पेकुलेशन है कि ब्रेजा में भी सनरूफ आ जाए। क्यों? क्योंकि मार्केट में लोगों की डिमांड, लोगों की नीड्स नहीं है। ठीक है, लोगों की नीड्स ये चल रही हैं, डिमांड्स ये है कि हमारे पास जो भी गाड़ी आए उसमें सनरूफ होनी चाहिए, चाहे वो सनरूफ काम की हो चाहे ना हो, तो पैनारोमिक सनरूफ होनी चाहिए, ये सनरूफ होनी चाहिए। उसके बारे में अब वो एक ट्रेंड चल पड़ा, तो वो जितने भी ब्रांड्स आ गए हैं वो भी इसी यही प्लान करेंगे कि उनकी गाड़ी में कम से कम एक उनका जो प्रोडक्ट होगा, प्रोडक्ट लाइन में एक कोई भी प्रोडक्ट होगा उसमें वो चाहे वो टॉप एंड में कहीं ना कहीं वो सनरूफ देने वाले हैं। ठीक है, देखिए स्कॉडा की जो अभी आई, जो हमारी आई है कुशाक आई है, उसमें भी दे दिया। क्रेटा में पैनोरामिक, पैनोरामिक सनरूफ आ गया, डस्टर आएगी उसमें सनरूफ आ जाएगी, आई ट्वेंटी नई लॉन्च हुई उसमें भी सनरूफ दे देंगे। तो ये चीज़ें सारी क्या है, हम क्या करते हैं, मार्केट को एनालाइज करते हैं, सर्च करते हैं, मार्केट को स्टडी करते हैं। मार्केट में कौन, कस्टमर्स को। कस्टमर में क्या, कस्टमर की नीड्स, वांट्स, डिमांड्स को एनालाइज करेंगे। अगर इनको हमने अच्छे तरीके से एनालाइज नहीं किया तो प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। फिर वही चीज़ हमारे पास आ गई, सेकंड प्रोडक्ट डिफेक्ट।
प्रोडक्ट में डिफेक्ट। हालांकि कंपनीज किस पे काम करती हैं, जीरो डिफेक्ट में, कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए। तो प्रोडक्ट में कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट भी आ जाते हैं। प्रोडक्ट बनते हैं तो ह्यूमन एरर हो सकता है, कहीं ना कहीं एरर आ जाते हैं, कहीं ना कहीं गलती हो जाती है, प्रोडक्ट में डिफेक्ट भी आ सकता है। जैसे सैमसंग के नोट नाइन में आया था, ठीक है। नोट नाइन में क्या होता कि नोट नाइन की जो बैटरी थी, शायद बैटरी इश्यू था कोई, उसके कारण कई जगहों पे, कई कंट्रीज़ में देखा गया कि वो ब्लास्ट हो गया, फट गया नोट नाइन। तो नोट नाइन सीरीज़ की जो दिमाग में थी, लोगों के परसेप्शन भी बन गई थी और प्लेन में भी उन्होंने बैन कर दिया कि नोट नाइन को लेके जाना। तो सैमसंग इतना बड़ा ब्रांड, इतना बड़ा नाम, तो वहाँ उसके प्रोडक्ट में भी कहीं ना कहीं डिफेक्ट आ सकते हैं, हो सकते हैं, ठीक है। ये कोई बड़ी बात नहीं है। कहीं ना कहीं अगर प्रोडक्ट बनते हैं तो उसमें खामियां भी आएंगी, गलतियां भी होंगी, कमियां भी आएंगी। तो that is example of product defect. कहीं ना कहीं प्रोडक्ट में डिफेक्ट भी आते हैं, प्रोडक्ट डिफेक्ट होता है तो प्रोडक्ट क्या होता है, फेल हो जाता है। थर्ड, थर्ड हमारा रीजन क्या हो सकता है, that is the higher cost. Higher cost, कई बार प्रोडक्ट के फीचर्स से ज़्यादा कॉस्ट ज़्यादा रखी जाती है, फीचर्स कम कॉस्ट ज़्यादा। जितनी हम कहते हैं ना, कहते हैं उसकी औकात नहीं थी इतनी ज़्यादा जितना उसको पैसा दे दिया, वही चीज़ थी। हायर कॉस्ट, प्रोडक्ट में वो फीचर्स नहीं दिए, वो चीज़ें नहीं थी, पर फिर भी क्या किया, कॉस्ट ज़्यादा रख गई। आजकल कस्टमर काफ़ी ज़्यादा अवेयर हो चुका है। आजकल कस्टमर क्या है, बहुत ज़्यादा अवेयर है, उनको पता है, चाहे वो इंटरनेट की दुनिया बहुत ज़्यादा फैल फैल चुकी है तो उसके कारण भी लोग बहुत ज़्यादा अवेयर हो चुके हैं। अब उनको इतनी जल्दी से आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते। तो हायर कॉस्ट, ये नहीं कि कोई भी प्रोडक्ट बनाया उसकी कॉस्ट हायर कर देंगे। कई बार होता है कि एक ब्रांड का नाम बहुत ज़्यादा है, वो कोई भी प्रोडक्ट बना देगा तो उसकी कॉस्ट वो हाई कर देगा, तो उसे पता है कि लोग बाय करेंगे, पर आखिरकार लोगों को पता चल जाएगा वो प्रोडक्ट को बाय नहीं करेंगे। तो अननेसेसरी कॉस्ट बढ़ा देना प्रोडक्ट की, जिसमें कुछ फीचर्स भी ना हो तो प्रोडक्ट की कॉस्ट बढ़ जाए, तब भी प्रोडक्ट के फेलियर के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये ये कुछ हमारे पास आ, कुछ पॉइंट्स हैं जिसके कारण हम कह सकते हैं कि मार्केट में कोई भी प्रोडक्ट सक्सेसफुल नहीं हो सकता। अगर ये भी इन इन चीज़ों में, मतलब ये जो हमने रीजंस बताए हैं, अगर ये रीजंस उसमें मिलते हैं तो प्रोडक्ट के फेलियर के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो और क्या हो सकता है, पुअर टाइमिंग भी हो सकती है, ठीक है। हमारे पास क्या आता है, व्हेन एंड हाउ, ये दो चीज़ों का जवाब देना बहुत मुश्किल है, ठीक है। कब और कैसे, कहाँ।
पुअर टाइमिंग, प्रोडक्ट लॉन्च करने का टाइम है। अब कभी भी आप प्रोडक्ट को लॉन्च नहीं कर सकते, there is a specific time to launch a product, ठीक है। हम टाइम लेते हैं, टाइम लेते हैं, टाइम लेते हैं, तब उस हम कह सकते हैं उस टाइम पे हम प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं। बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ देखे होंगे, चाहे जितनी खान हमारे खान है, चाहे सलमान खान हो, चाहे आमिर खान हो, खान हो, चाहे शाहरुख खान हो, आपने देखा होगा उनकी टाइमिंग, टाइमिंग किस चीज़ की, जब उनकी मूवी रिलीज़ होती है। इन्होंने पर्टिकुलर हम कह सकते हैं, आ, हम कह सकते हैं त्यौहार, जो फेस्टिवल्स हैं उनको पकड़ा हुआ है, ठीक है ना। जैसे शाहरुख खान कहते हैं जी वो दिवाली पे लॉन्च करते हैं ना, आमिर खान जो होते हैं ईद पे, आमिर खान जो क्रिसमस में। तो इस तरीके से भी प्रोडक्ट होते हैं, प्रोडक्ट की भी टाइमिंग होती है। जब आप उस टाइमिंग पे प्रोडक्ट को लॉन्च कर, करोगे तो उस आपके प्रोडक्ट के सक्सेसफुल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो उस टाइमिंग को आपको देखना पड़ेगा, नहीं देखोगे प्रोडक्ट फेल हो जाएगा। अभी देखो, अभी कोविड का पेंडेमिक चल रहा है, तो वहाँ पे क्या है, अभी जितने भी चाहे बेकार से बेकार ब्रांड हो, कंपनी हो, वो भी अगर सैनिटाइज़र बना रहा है तो धड़ल्ले से बिक रहे हैं, मास्क बना रहा है तो धड़ल्ले से बिक रहे हैं। कोई भी ब्रांड देखो, आपको मास्क, मास्क चाहिए, मास्क कोई भी ब्रांड का हो, कोई भी टंगा हो बाहर तो आप ले लेते हो। अब क्या है टाइमिंग, अभी देख लो, जब कोविड पेंडेमिक खत्म हो जाएगा, बिल्कुल खत्म हो जाएगा, अक्रॉस द वर्ल्ड खत्म हो जाएगा, तो मास्क को कोई भी देखेगा भी नहीं। तो अभी एक हम कह सकते हैं ये टाइमिंग है, प्रॉपर टाइमिंग है। अभी आप जितने मास्क बनाने हैं, सैनिटाइजर बनाने हैं, बना सकते हो। That is exact timing to launch the product. ये तो मैंने एक सिंपल एग्जांपल दी है, काफ़ी सारे और भी ब्रांड्स हैं, वो टाइमिंग देखते हैं तब वो प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं। जितनी भी गाड़ियाँ आएंगी ऑटो एक्सपो, जितने मोबाइल्स आएंगे, अगली सीरीज़ आईफोन की अगली सीरीज़, सैमसंग की अगली सीरीज़, या जितने भी हमारे पास गाड़ियाँ आएंगी आगे लॉन्च होगी, वो फेस्टिवल सीजन पे होगी। क्यों? क्योंकि तब लोग बाय करेंगे। That is the timing. अगर टाइमिंग सही नहीं है तो प्रोडक्ट भी क्या होगा, फेल हो जाएगा। फिफ्थ, कंपटीशन। कंपटीशन, कंपटीशन क्या है? कंपटीशन, अगर आप देखो, आपको अपने प्रोडक्ट को चेंज करना पड़ेगा। कब चेंज करना पड़ेगा? अपने कॉम्पिटिटर की तरफ देख के। कॉम्पिटिटर आपको फोर्स करेगा, आपका कॉम्पिटिटर आपको फोर्स करेगा कि आप, there is a need to make some changes in the product. If you are not making some changes in the product now, the product will fail. आपका प्रोडक्ट फेल हो जाएगा। तो कॉम्पिटिटर एक, एक तरीके से अच्छी चीज़ भी है, जिससे कि आपको इनोवेशंस मिलती हैं, आप इनोवेटिव प्रोडक्ट बना सकते हो। तो आपके कॉम्पिटिटर ने जो कंपटीशन जितना ज़्यादा क्रिएट होगा, आपको उतने ज़्यादा आप अलर्ट होगे, आप उतना ज़्यादा प्रोडक्ट इनोवेट करोगे, उतना ज़्यादा प्रोडक्ट इनोवेट करोगे, सक्सेसफुल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अगर कंपटीशन को नहीं देखा, अपने कॉम्पिटिटर को नहीं देखा, कंपटीशन को नहीं देखा, कंपटीशन को, कंपटीशन के मुताबिक आपने प्रोडक्ट तैयार नहीं किया, तो प्रोडक्ट फिर भी क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। ठीक है, तो insufficient marketing efforts, marketing efforts करने पड़ते हैं आजकल, जो दिखता है वही बिकता है आजकल की जो ट्रेंड चल रहा है। अगर आप अपने प्रोडक्ट को दिखाओगे नहीं तो प्रोडक्ट में MARKET में बिकेगा नहीं, ठीक है। मैंने पहले भी एक बार कहा था कि पहले पहले क्या होती थी, शॉप्स होती थी, जितनी भी शॉप्स होती थी वो शॉप्स में सामान पड़ा था, आप जाते थे, आप वही चीज़ लेके आते थे जो आपके दिमाग में आती थी। आपको घर से कहा, कहा गया कि ये लेके आओ, अभी टूथपेस्ट ले आओ, टूथब्रश ले आओ, एक वॉशिंग पाउडर लेके आओ, बस आप तीन चीज़ें लेके आते थे जो आपको लिख के दिया गया था, क्योंकि वो आपके सामने प्रोडक्ट होता नहीं था। अब क्या हो गया, अब आप अब जितने भी छोटे से छोटे दुकानदार भी वो भी आजकल प्रोडक्ट को डिस्प्ले करके लगाता प्रॉपर। आप तीन चीज़ें लेने जाते हो, दस चीज़ें लेके आते हो, ठीक है। तो ये भी क्या है, एक marketing एफर्ट्स ही है। आप किस तरीके से अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करोगे। प्रमोट कौन करता है? आपके सेल्समैन, आपका डीलर, आपका रिटेलर, आपका होलसेलर, ये सारे लोग क्या कर रहे हैं, प्रोडक्ट को क्या करेंगे, प्रमोट करेंगे। अगर इनसफिशिएंट marketing एफर्ट्स रहेंगे, ये सारी चीज़ें जितने भी एफर्ट्स हमारे लग रहे हैं, marketing रिसर्च, market रिसर्च, ये सारा कुछ उसमें आता है, कंज्यूमर्स भी। अगर इनसफिशिएंट marketing एफर्ट्स रहेंगे सभी के, तो भी प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, MARKET में फेल हो जाएगा, ठीक है। Inadequate sale, inadequate sales force, inadequate sales force, आपके सेल्स फोर्स, आपकी जो सेल्स फोर्स है, चाहे वो हम सेलिंग कैसे करते हैं, पर्सनल, पर्सनल होगा या इम्पर्सनल होगा, इम्पर्सनल जैसे एडवर्टीजमेंट वगैरह, ठीक है। अगर आपकी सेल्स फोर्स जो पर्सनली जाके भी आपके प्रोडक्ट को बेचेंगे, ठीक है, जितनी भी हमारी आप होती हैं, हम कह सकते हैं हम जैसे एमवे ब्रांड्स हैं, जैसे है ना एमवे वगैरह जो एक चेन बनती है हमारी, उसमें भी क्या है, उसमें एडवर्टीजमेंट की ज़रूरत नहीं है, उसमें आपकी सेल्स फोर्स की ज़रूरत है। सेलिंग पर्सनली वो जाएंगे, अपने कस्टमर्स को परसुएड करेंगे, उन, उनको मोटिवेट करेंगे। तो अगर वो इनएडिक्वेट रहेगी, आपकी जो सेल्स फोर्स इतनी ज़्यादा नहीं होगी, इनकैपेबल होगी, इनएडिक्वेट होगी, इतनी ज़्यादा नहीं रहेगी, तब भी क्या होगा, आपका प्रोडक्ट MARKET से चला जाएगा, फेलियर के चांसेस बढ़ जाएंगे। Eighth is weakness in distribution, यही चीज़ डिस्ट्रीब्यूशन, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इंटररिलेटेड भी होती हैं। डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं आप अपने प्रोडक्ट को बेच रहे हो, किसके ज़रिए बेच रहे हो, आपके पास चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है। मार्केटियर से कंज्यूमर तक चीज़ जा रही है, कैसे जाएगी? Through retailer, through wholesaler, dealer, अगर ये लोग इनमें जो आपकी जो चेन है, फिजिकल चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन हो चाहे channel of channels of distribution हो, उनमें कहीं ना कहीं वीकनेस है, तब भी आपका PRODUCT fail होगा। लॉन्च तो आपने प्रोडक्ट कर दिया, पर आपके जो चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है वो बड़े रिस्ट्रिक्टेड हैं। मैंने पिछले लेक्चर में कहा था जि-, जितने भी नए ब्रांड्स आए, एम जी ले लो चाहे किया ले लो, वो बड़ा वर्कआउट करके आए, काम करके आए, काफ़ी ज़्यादा काम करके तभी वो इंडियन MARKET में आए। उन्हें पता है कि इंडियन लोगों की डिमांड्स क्या हैं, उनको क्या चाहिए। मैंने, मैं अगर मैं बाय करूंगा तो मैं चाहूँगा कि मेरे, मेरे एरिया में कहीं 10 20 30 किलोमीटर के दायरे में वो मुझे डीलरशिप मिल जाए। इतना लोगों के पास टाइम नहीं है कि वो 100 किलोमीटर जाके अपनी गाड़ी की सर्विस करवाएं। अगर मैं रूरल एरियाज़ को भी टारगेट करना चाहता हूँ तो रूरल एरियाज़ में भी मुझे वो डीलरशिप कहाँ पे मिलनी चाहिए, 30-40 किलोमीटर के दायरे में मिल जाना चाहिए कि मैं वहाँ पे जाके वो सर्विसेज ले सकूँ। तो अगर उनमें वीकनेस होगी, मतलब आपके चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कम है। अगर कम है, अगर मान लो हम कहते हैं कि, अ, पूरे across the, across the country आपके पास 10 या 20 जगह पे आपके स्टोर्स हैं या डीलरशिप है, तो बाकी जो, अ, हम कह सकते हैं आप किनको कैटर करोगे, जो मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं, बाकी लोग तो रह गए, तो तब भी आपके प्रोडक्ट के फेलियर के चांसेस बढ़ जाएंगे। ठीक है, तो अगर आपके चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा है, जगह जगह पे हैं, तो आपके प्रोडक्ट सक्सेसफुल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो ये कुछ हमारे पास हम कह सकते हैं कुछ पॉइंट्स थे जिसके, जिसको हम ध्यान में रखते हैं कि आपका प्रोडक्ट सक्सेसफुल हो। अगर नहीं रखेंगे तो डेफिनेटली आपका PRODUCT MARKET से बाहर चला जाएगा। ठीक है, मार्केट एनालिसिस नहीं करोगे तब भी चला गया, प्रोडक्ट में डिफेक्ट आ गया तब भी PRODUCT fail, कॉस्ट ज़रूरत से ज़्यादा रखी तब भी fail, poor timing, timing proper नहीं होगी प्रोडक्ट की तब भी फेल हो जाएगा, क्योंकि फेस्टिवल सीजन पे लॉन्च नहीं करोगे तो PRODUCT fail. कंपटीशन नहीं, कॉम्पिटिटर के अकॉर्डिंगली प्रोडक्ट नहीं बनाओगे तब भी फेल, इनसफिशिएंट marketing एफर्ट्स होंगे तब भी PRODUCT fail हो जाएगा, सेल्स फोर्स एडिक्वेट नहीं है आपके पास तब भी PRODUCT fail होगा, डिस्ट्रीब्यूशन वीकनेस इन डिस्ट्रीब्यूशन, आप अपने प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पा रहे प्रॉपर, चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आपके पास वीक है, प्रॉपर नहीं है, फिजिकल चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, तब भी आपका PRODUCT MARKET से चला जाएगा, फेल हो, फेलियर के चांसेस बढ़ जाएंगे। होप आपको ये आज का टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा, इंटरेस्टिंग भी लगा होगा। तो हम अगले नए लेक्चर में दोबारा हाजिर होंगे marketing के लेक्चर में, हालांकि chemistry के लेक्चर्स हमारे साथ साथ चलते रहेंगे। तो मुझे दीजिए इजाज़त और दोबारा आपको नई वीडियो के साथ वीडियो में मिलेंगे जिसमें हम pricing शायद डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you, good bye, take care.